आइए दोस्तों, हम आज आपको हम अपने बिहार के अजीबो गरीब घटना सुनाते हैं। हमारे बिहार में ऐसे ऐसे घटना हो रहे हैं जो सुनकर आप अपने कानों पर यकीन नहीं करोगे।
अबे जल्दी बोल कल सुबह पनवेल निकलना है।
ये क्या क्या घटना है, एक दो घटना नहीं, कम से कम हम दस घटना सुनाएंगे ऐसे जो आप सोच नहीं सकते, कल्पना नहीं कर सकते, ऐसा ऐसा घटना हमारे बिहार में हुआ है। इससे साफ जाहिर होता है कि हमारे बिहार का जनता चोर नहीं है, पब्लिक चोर नहीं है। जितने बिहारी चोर नाम माने जाते हैं वो हमारे बिहारी चोर नहीं है। हमारे बिहार का कौन चोर है आपको इस वीडियो में सारा कुछ मिल जाएगा प्रूफ के साथ। तो देखिए दोस्तों, हम पहला घटना सुनाते हैं। पहला घटना है, हमारे बिहार में मोबाइल का टावर चोरी हो जाता है, तो कहीं रेल का इंजन चोरी हो जाता है, कहीं साठ फुट लंबा पुल चोरी हो जाता है, तो कहीं एक गांव से दूसरे गांव जाने वाली दो किलोमीटर का सड़क चोरी हो जाता है, तो कभी सरकारी हॉस्पिटल बना है नीचे का ज़मीन बिक जाता है। अभी हाल ही में सत्रह सौ करोड़ रुपए का बना हुआ ब्रिज गिर जाता है। ये सब तो कुछ नहीं हुआ, हद तो अब हो गई कि हमारे बिहार के पटना सिटी में ऊपर से सड़क बना हुआ है और नीचे का मिट्टी चोरी हो गया। ये सबसे पहले आप ये वीडियो देख लीजिए।
तो ट्रक का एक तरफ का पीछे का दोनों चक्का धंसकर पूरे के पूरे सड़क में समा गया, जिसकी वजह से करीब दो से तीन घंटे तक इस रोड में गाड़ियों का आवागमन ठप रहा। काफी कड़ी मशक्कत के बाद पुलिस प्रशासन ने जेसीबी की मदद से गड्ढे में फंसे ट्रक को बाहर निकाला। इस ट्रक पर सरिया लदा हुआ था। हाल ही में नमामि गंगे परियोजना के तहत निर्माण कंपनी के द्वारा इस सड़क को खोदकर काम करने के बाद फिर से भरकर पिचिंग की गई थी, लेकिन इस ट्रक ने घटिया निर्माण की पोल खोलकर रख दी है।
तो दोस्तों, आपने ये वीडियो देख लिया कि ऊपर से सड़क बना हुआ है, ये ट्रक का दो चक्का कैसे नीचे धंस गया। अब आप ही बताइए, हमारे बिहार में चोर कौन है? बिहार का पब्लिक या जनता चोर है या बिहार का सरकार चोर है? इससे तो साफ जाहिर हो रहा है कि ऊपर से सड़क बना हुआ है, नीचे का मिट्टी गायब। अरे भैया, हम एक बात बता रहे हैं कि हमारे बिहार पर आज तक किसी ने ध्यान नहीं दिया। कि सबसे पहले हमारे बिहार में राजा महाराजाओं ने राज किया, इसके बाद अंग्रेजों ने शासन किया, देश आज़ाद होने के बाद कांग्रेस ने अपना हुक्म चलाया, फिर लालू निकला, फिर लालू ने कांग्रेस से छीन लिया बिहार को, और नोच नोच कर लालू ने पंद्रह साल बीस साल बिहार को नोच डाला। इसके बाद जब लालू का मन भर गया तो लालू ने बिहार को नीतीश के हाथ में सौंप दिया, फिर बिहार को नीतीश ने नोच रहा है। अब लालू के लाल तेजस्वी के हाथ बिहार को सौंपने वाला है। तो देखिए भैया, बहुत हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर हैं जो हमको बोल रहे हैं कि आप बिहार में भ्रष्टाचार के ऊपर कोई वीडियो बनाइए, कोई अच्छा सा एक वीडियो बनाइए। तो देखिए भैया, मेरा एक ही सिद्धांत है, कहना है कि हम बिहार के बिहार में होते हुए भ्रष्टाचार पर अगर कोई वीडियो बनाएंगे तो मेरे ऊपर भी एन एस ए S C S T act लगाकर देशद्रोही का केस डालकर हमें भी अंदर भेज दिया जाएगा। जैसे अभी हाल ही में हमारे बिहार के एक manish_kashyap ऐसे पत्रकार थे, सच्चा पत्रकार थे, उसके ऊपर N S A, S T, S C जितने भी ए बी सी डी का केस होता है, सारा देशद्रोही का केस डालकर manish_kashyap को अंदर भेज दिया है। देखिए, manish_kashyap समाज और बिहार के लिए हमेशा लड़ा है। जब manish_kashyap को अभी सपोर्ट की जरूरत है तो manish_kashyap के साथ खड़ा होने के लिए बिहार का कोई जनता नहीं है। manish_kashyap का भाई manish_kashyap से मिलने गया था, मैंने उसका एक वीडियो देखा है। उस वीडियो में बताया है कि manish_kashyap यही बोल रहे थे कि भैया हमको बिहार शिफ्ट करा दो। manish_kashyap ये बोल रहे थे कि मेरे से अभी तक ऐसा गलती हुआ क्या है जो मेरे ऊपर ये ऐसा केस लगा है। तो जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं जो manish_kashyap को सपोर्ट करते हैं और हमारे बिहार के भ्रष्टाचार के खिलाफ अगर बोलना चाहते हैं तो वीडियो में कमेंट में ज़रूर बताइए कि manish_kashyap को बिहार सपोर्ट किया जाए। अब भ्रष्टाचार पर अगर हम वीडियो बनाएंगे तो हमें भी एनएसए डालकर, देशद्रोही का केस डालकर अंदर भेज दिया जाएगा। तो देखिए, मेरा ये वीडियो बनाने का उद्देश्य यही है कि बिहार के जितने भी जनता है, जितने भी पब्लिक है, तो आप सभी लोग जागरूक हो जाओ कि ये जितने भी हम बताए हैं, मोबाइल टावर चोरी, रेल का इंजन चोरी, 60 फुट लंबा पुल चोरी, 2 किलोमीटर सड़क चोरी, हॉस्पिटल के नीचे का ज़मीन बिक जाता है और 1700 करोड़ का पुल गिर जाता है। और अभी बिहार में जो पटना सिटी में जो रोड बना है तो नीचे का मिट्टी चोरी हो गया है। अब आप ही बताइए, जो मेरा कहना गलत है जो या सही है, जो हमारे बिहार के पब्लिक चोर है या बिहार का सरकार चोर है, आप कमेंट में ज़रूर बताइए। अब manish_kashyap बोल रहे हैं कि हमें बिहार शिफ्ट कराओ तमिलनाडु से, तो जितने भी लोग manish_kashyap का सपोर्ट कर रहे हैं तो वो लोग कमेंट में ज़रूर लिखे कि manish_kashyap को बिहार शिफ्ट होना चाहिए या नहीं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई इससे अच्छा बड़ा टॉपिक के साथ। आज के लिए इतना ही, बाकी जय हिंद, जय भारत।